Students, welcome again in my YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे एंड उसके साथ साथ तुम्हें एक गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। मैं आज तुम्हें बताने वाली हूँ कि एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है तुम्हारा एंट्रेंस एग्ज़ाम होना है, चाहे तुम किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो। तो आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, मतलब डेली जो हम हमने मोस्ट ऑफ the मतलब प्रीवियस ईयर के हमने क्वेश्चंस कर लिए हैं, जैसे कि इम्पोर्टेंट हैं जो कि एंड तुम्हें डेली टेन वाली प्लेलिस्ट में वो देखने को मिल जाएंगी। तो आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं जो चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। चैप्टर वाइज तुम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कर पाओगे, हर चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर तुम कर लोगे तो तुम्हें पता चल जाएगा कि कहाँ से इसमें क्वेश्चंस आते हैं, तो तुम पर्टिकुलरली उन्हीं टॉपिक पे तुम ध्यान ध्यान दे पाओगे और तुम्हें सभी क्वेश्चंस को और सभी के वो टॉपिक्स को रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तुम्हें पता चल जाएगा कि एंट्रेंस एग्जाम में कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। तो तुम्हें ये सारी वीडियोस कर लेनी है। डेली वन चैप्टर की हम एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे, जितने भी एमसीक्यूज होंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। डेली जो हम एक चैप्टर के बारे में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में तुम्हें बने रहना है एंड तुम्हें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मैं इसकी भी एक प्लेलिस्ट बना दूंगी अलग से, उसमें चैप्टर वाइज एमसीक्यूज करके उसमें सारे ये एमसीक्यूज डाल दूंगी, तो उसमें भी तुम सारे जाके कर सकते हो एक साथ, अगर तुमने प्रीवियस नहीं किए हैं, अगर तुम्हें कोई भी बीच में स्किप हो जाता है तो। तो आज से स्टार्ट कर देंगे सभी क्वेश्चन एंड तुम्हें कमेंट सेक्शन में आंसर्स देते चलना है। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। आज हम ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से स्टार्ट कर रहे हैं। रेंडमली मैंने ये चैप्टर उठा लिया है, बाकी हर चैप्टर हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की साइड हम मूव करते हैं। इम्यूनोसप्रेसेंट सच एज, जो इम्यूनोसप्रेसेंट होते हैं blank prevent the transplant organ from being rejected in recipient. मतलब पूछ रखा है कि जब हम, मैंने तुम्हें बताया था जब हमने डिजीज वाला चैप्टर पढ़ा था कि एक हम जब भी किसी का ट्रांसप्लांटेशन करते हैं ऑर्गन का वगैरह का या फिर किसी भी चीज़ का ट्रांसप्लांटेशन करेंगे, मेनली ऑर्गन का, जब हमें वन पर्सन से लेके अनदर पर्सन ट्रांसप्लांटेशन करेंगे तो जिसमें ट्रांसप्लांटेशन होना है, मतलब जो रेसिपिएंट है उसको हम इम्यूनोसप्रेसिव देते हैं ताकि उसका जो इम्यून सिस्टम है वो सप्रेस हो जाए और उसको रिकॉग्नाइज नहीं हो कि ये फॉरेन है। तो यहाँ पे यही पूछा है कि कौन सी वो इम्यूनोसप्रेसेंट होती है जो यहाँ पे प्रिवेंट करती है ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन को फ्रॉम बीइंग रिजेक्टेड रेसिपिएंट, कि अगर हम वो इम्यूनोसप्रेसेंट ले लें तो यहाँ पे रिजेक्शन नहीं होगा रेसिपिएंट में, उस पर्टिकुलर ऑर्गन का वो पर्टिकुलर ऑर्गन रिजेक्शन नहीं होने वाला है, रिजेक्ट नहीं होने वाला है, ऐसे फॉरेन डिक्लेयर नहीं होने वाला है। तो वो यहाँ पे इम्यूनोसप्रेसेंट है साइक्लोस्पोरिन, तो हमें याद रख लेना है साइक्लोस्पोरिन वो इम्यूनोसप्रेसेंट होती है जो यहाँ पे रिजेक्शन से हेल्प करती है हमें। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, that is regarding both B and T lymphocytes are produce in bone marrow.
जो दोनों बी और टी लिम्फोसाइट बोन मैरो में प्रोड्यूस होंगे। However only T lymphocyte travel to and blank there, ठीक है, दोनों यहाँ पे बोन मैरो में प्रोड्यूस होंगी और सिर्फ कौन सी यहाँ पे ट्रेवल करती है और कहाँ पे ट्रेवल करती है तुमसे पूछा गया है। स्प्लीन में, थाइमस में, पिट्यूटरी ग्लैंड में या फिर एड्रेनल ग्लैंड में। तो मैं तुम्हें बता दूं कि जो बी और टी लिम्फोसाइट्स हैं दोनों का प्रोडक्शन बोन मैरो में होगा, बट जो टी लिम्फोसाइट जो होगी वो ट्रेवल करेगी थाइमस में एंड मेच्योर होती है वहाँ जाके। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो आने वाला है वो बी आ जाएगा, थाइमस, थाइमस में मेच्योर होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, there is at its largest in the child but with the onset of the puberty it's eventually shrink and get replace by the fat. यहाँ पे तो तुम्हें थोड़ा सा मतलब कि इसी के रिगार्डिंग क्वेश्चन है कि कौन है वो यहाँ पे जो बचपन में बहुत बड़ी होती है बट प्यूबर्टी के टाइम पे यहाँ पे इवेंचुअली ऑनसेट श्रिंक हो जाती है, रिप्लेस हो जाती है फैट से। तो इसके रिगार्डिंग तुमने एनसीईआरटी में पढ़ा होगा, एनसीईआरटी में डायरेक्ट दे रखा है कि जो अपनी थाइमस होती है वो सबसे बड़ी होती है चाइल्डहुड में, then यहाँ पे ये श्रिंक होना स्टार्ट हो जाती है एंड प्यूबर्टी के टाइम पे ये रिप्लेस हो जाती है फैट से। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो थाइमस आ जाने वाला है। थर्ड का करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, that is regarding the Ascaris. Ascaris lumbricoides is a species of the parasitic round worm that lives in. Ascaris lumbricoides है जो कि स्पीसीज है पैरासाइटिक राउंड वॉर्म की, वो कहाँ पे लीव होती है? ह्यूमन में, ग्रास होपर्स में, पिग्स में या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे तुम्हें इसके लिए तुम्हें पता होना चाहिए एस्केरिस लैम्ब्रिकोइड्स की लाइफ साइकिल। अगर तुम्हें नहीं पता है तो जस्ट तुम ये याद रख लो कि एस्केरिस लैम्ब्रिकोइड जो होती है वो यहाँ पे लीव करती है ह्यूमंस में, यहाँ पे लीव करेगी। उसका जो होस्ट होता है वो ह्यूमन होता है। तो इसका करेक्ट आ जाने आंसर आ जाएगा ह्यूमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following disease has been eradicated. कौन सी डिजीज है जो इरेडिकेटेड होगी यहाँ पे? स्मॉल पॉक्स, रिंडरपेस्ट, पोलियो या फिर ऑल ऑफ the above. तो यहाँ पे इसका जो करेक्ट आंसर जो आ जाएगा वो यहाँ पे ऑल ऑफ the above आ जाने वाला है, ये तीनों ही होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, ए काइंड ऑफ इंजरी और damage which result in the premature death of all near cells in tissue और एन ऑर्गन थ्रू the autolysis. इसमें पूछा गया है कि डेथ जो सेल डेथ होती है वो कई टाइप की होती हैं। एक काइंड ऑफ इंजरी या फिर डैमेज, ऐसी इंजरी या फिर ऐसा डैमेज जो result in the premature death of all nearly cells, जो प्री मैच्योर जो होती है डेथ हो जाती है, मैच्योर होने से पहले उनकी डेथ हो जाएगी ना टिश्यू और ऑर्गन थ्रू the autolysis. मतलब ऑटोलाइसिस क्या होगा, सेल्फ ही यहाँ पे खुद को किल कर लेना। ऑटो मीन्स होता है सेल्फ, लाइसिस is called, उसको हम क्या यहाँ पे बोलने वाले हैं। तो तुम आगे जाके हायर स्टडीज़ में मेडिकल में पढ़ोगे कि उस कंडीशन को हम नेक्रोसिस बोलते हैं, उस पर्टिकुलर कंडीशन को बोलेंगे जब प्रीमेच्योर डेथ हो जाती है नियर, नियर बाइंग सेल्स की, उसको हम बोलेंगे नेक्रोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, that is regarding the hypochondria. Hypochondria is termed as a Health anxiety, sleep apnoea या फिर हाइपोनोगिया या फिर नेक्रोलेप्सिया। तो यहाँ पे पूछा गया है तुमसे हाइपोकॉन्ड्रिया के बारे में। तो ये होता है जब यहाँ पे हेल्थ की अपनी एनेक्सिटी देखने को मिलती है, it's also termed health anxiety. First इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। The immune system comprises, immune system में कौन कौन कंप्राइजेस होता है, कि उनका immune system consist of humoral and fibrous system, humoral and cell mediated and या फिर एंटीजन्स या फिर लिम्फोसाइट्स। तो इसका जो करेक्ट आंसर जो आ जाने वाला है वो आएगा humoral and cell mediated system. इसका करेक्ट आंसर बी वाला यहाँ पे आ जाने वाला है। B is the correct answer, humoral and cell mediated system. ये मैंने तुम्हें बताया था जब मैंने तुम्हें चैप्टर कराया था, तब भी मैंने तुम्हें इसके बारे में बताया था ह्यूमरल रिस्पॉन्स क्या होता है, सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स क्या होता है। तो इसका करेक्ट आंसर बी वाला आ जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, which one of the following is a viral disease. कौन सी यहाँ पे वायरल डिजीज है, डिप्थीरिया, फिलेरिसिस, लेप्रोसी या फिर इन्फ्लुएंजा। तो वायरल डिजीज जो होगी यहाँ पे इन्फ्लुएंजा होने वाली है। Influenza is a viral disease, ये तुम्हें याद रखना है। जब मैंने डिजीज़ का चैप्टर कराया था क्रैश कोर्स में तो तुम्हें बताया था कि जो हमारे डिजीज़ होंगे वो कौन सी टाइप की डिजीज़, इसके साथ साथ उनके कौन से पॉजिटिव एजेंट है वो तुम्हें याद रख लेने हैं। कार्सिनोमा, यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा fourth, influenza. Carcinoma arise from, carcinoma किससे अराइज होगा, from the epithelial cell, bone marrow या फिर पिगमेंट कंटेनिंग सेल या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पे कार्सिनोमा जो होगा अपना अराइज होगा एपिथेलियल सेल से। तो carcinoma arise from the epithelial cell, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, that is regarding the melanoma. Melanoma is a type of cancer that develop from, melanoma जो होती है वो कैंसर है, वो कैसे डेवलप होगी, ग्रेनुलोसाइट से, मेलानोसाइट से या फिर एडिनो साइड से, नन ऑफ the above. तो यहाँ पे अगर आगे जाके तुम कैंसर में पढ़ोगे कि मेलेनोमा जो कैंसर होती है वो डेवलप होती है यहाँ पे तुम्हें मेलेनोसाइट से, मेलेनोमा कैंसर मेलेनोसाइट से डेवलप होगी। अभी भी तुम ध्यान रख सकते हो इसको। करेक्ट आंसर बी वाला आ जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, human immunodeficiency virus cause the AIDS by attacking a type of white blood cell called. जो अपना human, sorry human immunodeficiency virus होता है यहाँ पे वो एड्स कोज करता है। एचआईवी जो होगा वो एड्स कोज करेगा बाय अटैकिंग किस टाइप की वाइट ब्लड सेल पे वो अटैक करता है, यही क्वेश्चन में पूछा गया। सी डी फोर पे, सी डी थ्री पे, सी डी एट पे या फिर नन ऑफ the above. तो वो अटैक यहाँ पे करता है सी डी फोर सेल पे, सी डी फोर पे सेल पे अटैक करता है वो, जिसकी वजह से वो उन, उनके जो नॉर्मल साइकिल्स होते हैं, नॉर्मल जो मैकेनिज्म है उसको वो डिस्टर्ब कर पाता है। तो इसका करेक्ट आंसर फर्स्ट वाला आ जाने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, plague is caused by the bacterium.
किस बैक्टीरिया से प्लेग यहाँ पे कोज होता है? यर्सिनिया सूडोबैक्टीरियोक्लोरोसिस या फिर यर्सिनिया पेस्टिस, यर्सिनिया एंटेरोकोलाइटिका या फिर नन ऑफ the above. तो प्लेग यहाँ से किससे कोज होगा? फर्स्ट वाले से ही कोज होने वाला है, यर्सिनिया सूडो ट्यूबरक्लोसिस से प्लेग कोज होता है। तो इसका करेक्ट आंसर ऑलमोस्ट ये आ जाने वाला है। बाकी इसको, इस क्वेश्चन को तुम चेकआउट करना, इसमें मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, that is regarding the elephantiasis. Elephantiasis is caused by elephantiasis filarial worms या फिर फ्लैट वर्म्स या फिर टैप वर्म। तो ये elephantiasis is caused by the filarial worm. Correct answer इसका फिलेरियल वर्म यहाँ पे आ जाएगा। एनसीईआरटी में डायरेक्ट यहाँ पे मेंशन कर रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करें, आ, मतलब that is regarding blank is an example of stimulant. कौन सा एग्जाम्पल होता है स्टिमुलेंट का? तो वो यहाँ पे दे रखे हैं तुम्हें कि लोरोनोपेनम या फिर अमीटोमीजाजिन या फिर ओजेनम या फिर फिनोसाइक्लिडीन। तो एग्जाम्पल होता है अमी अमी हेप्टामाइन जो होता है वो एग्जाम्पल होता है स्टिमुलेंट का। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना है। ऐसी लगातार वीडियोस पाने के लिए तुम्हें चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।